Hello everyone, this is Sunil Jangra, your physics educator. Welcome to the channel. तो कैसे आप सब, I hope सभी अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ रहे होंगे। तो आज इस वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं NCERT के डायमंड क्वेश्चन करने वाले हैं बेटा, chapter number six electromagnetic induction class twelfth physics. जो ये चैप्टर है इसका ऑलरेडी मैंने आप लोगों को वन शॉट करवा दिया है, इसके प्रीवियस ईयर करवा दिए हैं, इसके नोट्स आप लोगों को दे दिए हैं और अब बारी है NCERT के डायमंड क्वेश्चन की। क्या है ये NCERT के डायमंड क्वेश्चन? NCERT के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आप लोगों को यहाँ पे करवाने वाला हूँ इस चैप्टर के। तो मज़ा आएगा इस वीडियो में, पूरा जरूर देख लेना और वीडियो को बस अपने फ्रेंड्स तक शेयर कर देना, बस ये एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी तरफ से। और टेलीग्राम चैनल है बेटा sunil jangra sir के नाम से, जो भी मेरा कंटेंट है, जो भी मेरे नोट्स हैं, जो भी पीडीएफ्स वगैरह आप लोगों को यहाँ पे मिलती है, तो इसको ज़रूर से ज्वाइन कर लेना। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अगर आप लोगों को फिजिक्स के रिगार्डिंग कोई भी दिक्कत परेशानी आ रही है तो आप इंस्टाग्राम पे मेरा हैंडल है sunil jangra 26 के नाम से, तो आप मुझे यहाँ पे मैसेज कर सकते हैं, बहुत जल्दी रिप्लाई आप लोगों को मिल जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के पहले क्वेश्चन से। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के क्वेश्चन कर रहे हैं भैया, ओके। तो पहला क्वेश्चन क्या है NCERT का, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। A circular coil of radius 10 centimetre, 500 turns and resistance 2 ohm is placed with its plane, with its plane, इसका ये प्लेन, सर्कुलर कॉइल का plane, perpendicular to horizontal component of earth's magnetic field, मतलब फील्ड इसके बीचों बीच से है, ठीक है। It is rotated about its vertical diameter through 180 degree in 0.25 second, 0.25 second. तो इसका मतलब ये है कि जो कॉइल है वो सबसे पहले in the direction of field थी, वो सबसे पहले उसका area vector in the direction of field था। अब उसको घुमाया इस तरीके से जाता है कि अब वो कैसे आ जाती है भैया, 180 डिग्री से उसको घुमा दिया जाता है, तो इसका मतलब वो अपोजिट हो जाएगी किसके, मैग्नेटिक फील्ड के, और एरिया वेक्टर में जो एंगल आने वाला है वो 180 डिग्री हो जाएगा। कितनी देर में, 0.25 सेकंड में। तो इसका मतलब इस कोयल के प्लेन के साथ जो फील्ड लग रहा था, अटैच हो रहा था, मतलब फ्लक्स लग रहा था, वो चेंज हो रहा था, तो इसका मतलब ईएमएफ इंड्यूस होगा। Estimate the magnitude of the EMF and current induced in the coil. और आप लोगों को गिवन है कि हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट जो अर्थ मैग्नेटिक फील्ड का वो दे रखा है। कहाँ से कहाँ चलता है, नॉर्थ से साउथ चलता है। कहाँ से कहाँ चलता है बेटा, नॉर्थ से साउथ। तो सिंपल सी बात है यार, यहाँ पे कोयल जो है वो घूम रही है, कोयल क्या कर रही है, रोटेट कर रही है, अपने एक्सिस वैसे रोटेट कर रही है, ठीक है। तो उसके साथ उसके एरिया में लगने वाला जो फील्ड है वो चेंज हो रहा है, लगने वाला फील्ड जो है वो चेंज हो रहा है, क्योंकि मान लो बी इधर है और कोयल अभी इधर आ चुकी है, इसका एरिया वेक्टर इधर आ गया, तो एंगल चेंज हो रहा है, तो फ्लक्स चेंज होगा, फ्लक्स चेंज होगा, क्योंकि फ्लक्स क्या होता है, बी डॉट डी ए या डी एस या एस वेक्टर आप लोग बोल सकते हो, ठीक है। चलो, तो सारी चीज़ें हमने सबसे पहले लिख दी, जो जो चीज़ें आप लोगों को गिवन है, और जो सेंटीमीटर है उसको मीटर बना लिया, उसके लिए हम हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो दस के नीचे आ जाएगा सौ। नंबर ऑफ टर्न्स दिए हुए हैं, रेजिस्टेंस दिया हुआ है, एरिया, कोयल का एरिया कैसे निकाल सकते हैं यार, पाई आर स्क्वायर से। तो पहले हमने एरिया निकाल लिया जिसकी वैल्यू है पॉइंट ज़ीरो थ्री वन फोर आ गई है और ये मीटर स्क्वायर में है, ठीक है। अब ई एम एफ इंड्यूस कैसे निकालेंगे, जो ई एम एफ इंड्यूस हुआ है भैया वो कैसे निकालेंगे, minus N d phi by में डी टी से हम उसको निकालेंगे, ठीक है। तो ये d phi by d T, d T तो उसने दे दिया, टाइम कितने में, पॉइंट टू फाइव उसने खुद दिया हुआ है, कितने टाइम में ये चेंज होती है। तो भैया फाइव टू कितना है और फाइव वन कितना है, phi two is final, phi two is final और फाइव वन इज़ इनिशियल. तो फाइव को लिखते कैसे हैं, उसको लिखते हैं बी डॉट ए से, बी डॉट ए से। स्टार्टिंग में वन कितना है, वो है बी ए कोस थ्रीटा, और थ्रीटा उसके केस में कितना है, जीरो डिग्री। स्टार्टिंग में वो वहीं पे है क्योंकि उसने बोला कि अब उसके बाद वो एक सौ अस्सी पे घूम जाती है, ठीक है। तो हमने इसको ऐसे फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हम निकालेंगे फाइव वन, फिर उसके बाद निकालेंगे हम फाइव टू, दोनों को माइनस करेंगे। हमने यहाँ पे वैल्यूज़ को रखा क्योंकि देखो फाइव टू की वैल्यू क्या होगी, बी ए कोस थ्रीटा टू होगी, फाइव वन की वैल्यू क्या होगी, B A cos theta one होगी। दोनों को यहाँ पे पुट करेंगे, जो कॉमन है उसको बाहर ले लिया और बच गया ये आप लोगों के पास। तो इसमें एन पुट करो, बी पुट करो, ए पुट करो, cos theta two one eighty हो गया, तो मतलब cos one eighty is minus one, cos zero is one होता है, तो यहाँ से हमें मिलेगा माइनस टू, यहाँ से हमें मिलेगा माइनस टू। तो वही किया है, सारी वैल्यूज़ को पुट किया और यहाँ पे बन गया ये माइनस टू। बस उसके बाद सिंपल कैलकुलेशन वाला पार्ट ही तो बचा बेटा। तो वो कितना आ गया आप लोगों के पास, three point eight into ten raise to power minus three volt. सिर्फ चीज़ क्या थी समझने की, वो ये थी कि ध्यान से देखना कि सर्कुलर कॉइल है जिसका रेडियस है कुछ भी, मतलब वैल्यूज़ दी हुई है, उसमें टर्न्स दी हुई है, उसका रेजिस्टेंस दिया है, और उसका जो प्लेन है वो परपेंडिकुलर टू है हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट के अर्थ के, तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऑफ अर्थ के परपेंडिकुलर है, ठीक है। मान लो ये रहा नॉर्थ, ये रहा साउथ, तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट आ गया मैग्नेटिक फील्ड। अब स्टार्टिंग में इसका एरिया वेक्टर इधर ही है, अब ये एंगल कितना भैया इसमें जीरो था, बस ये चीज़ ढूंढनी थी। उसके बाद ये घूम के कहाँ चली जाती है, एक सौ अस्सी पे। कहाँ चली जाती है भैया, एक सौ अस्सी पे। It is rotated about its vertical diameter, vertical diameter से इसको ऐसे रोटेट किया जाता है through 180 degree in point two five second, through point two five second में, मतलब इतनी देर में एक सौ अस्सी कितनी देर में, पॉइंट टू फाइव सेकेंड, बस। तो ये वैल्यूज पुट करनी थी, हो गया। चलिए बाद में पूछा है कि करंट बताओ, तो भाई करंट कैसे निकलेगा, ई बाई आर से। ई तुमने यहाँ पे फाइंड आउट कर ही लिया, आर की वैल्यू कितनी है, गिवन है, कितनी है, दो ओम, तो ये आ गया दो ओम आप लोगों के पास, ठीक है। तो हो गया one point nine into ten raise to power minus three ampere. अरे अड़तीस को दो से डिवाइड करेंगे उन्नीस आ रहा है ना, तो यहाँ पे थ्री पॉइंट एट है, तो वो वन पॉइंट नाइन बनने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्या बोला गया है, a one metre long conducting rod rotate with an angular frequency of this, मतलब ओमेगा की वैल्यू आप लोगों को दे दी गई है, ठीक है। अबाउट एन एक्सिस, ये एक क्या है, रोड है, ये एक रोड है जो एक मान लो इसका एक्सिस है, क्रॉस हो रहा है यहाँ पे, ये एक्सिस, ये रोड है बेटा जी, यहाँ पे इसका एक्सिस ऐसे क्रॉस करके बना दिया मैंने, मतलब अंदर है ये, ठीक है। तो ये रोटेट कर रही है विद एंगुलर फ्रिक्वेंसी ओमेगा से, ठीक है। आगे क्या बोला है, आ, आगे बोला है About an axis normal to the rod passing through one of its end, मतलब यहाँ से पास हो गया, ठीक है, रोटेट कर रही थी, यहाँ से पास हो गया भैया, ठीक है। और उसके बाद बोला कि other end of the rod is in contact with a circular metallic ring, ये एक सर्कुलर मेटेलिक रिंग है, दूसरा एंड उसके कॉन्टैक्ट में है, ठीक है। और एक constant magnetic field of point five tesla parallel to the axis, मतलब यहीं पे ऐसे इस एक्सिस के पैरेलल, इस एक्सिस के साथ साथ जा रहा है भैया, कौन, फील्ड जा रहा है, ठीक है। Calculate the EMF develop between the centre and ring. तो ये तो वो हो गया ना कि यहाँ पे देखो पहले क्या था, रोड मूव कर रही थी, अब क्या हो रहा है, रोड रोटेट कर रही है। तो एक सिंपल सा फॉर्मूला लगेगा, रोटेशन वाला कौन सा फॉर्मूला होता है भाई, half B omega L square. तो बी की वैल्यू यहाँ पे गिवन है पॉइंट फाइव टेस्ला बेटा, ओमेगा यहाँ पे गिवन है कितना दे रखा है, फोर हंड्रेड रेडियन पर सेकंड दे रखा है, मतलब ओमेगा की वैल्यू गिवन है। और लेंथ कितनी है ये दे रखी है, रोड यही तो घूम रही है, कितनी है, वन मीटर की है भैया। तो बस इसमें वैल्यू को पुट करते हैं, हाफ बी की वैल्यू पॉइंट फाइव और ओमेगा की वैल्यू इज़ फोर हंड्रेड और साथ में लेंथ की वैल्यू इज़ वन। तो इस टू ने इसको कट किया तो ये दो सौ बन गया, और दो सौ ने पॉइंट फाइव के साथ मल्टीप्लीकेशन करी तो ये कितना बनेगा, सौ बनने वाला है। कितना बनने वाला भैया, सौ, हंड्रेड बनने वाला है। नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। A rectangular loop of side eight centimetre and two centimetre with a small cut is moving out of a region of a uniform magnetic field of magnitude this. यहाँ पे बोला क्या है कि आप लोगों के पास एक रेक्टेंगुलर लूप है, अगर रेक्टेंगुलर है तो एक साइड बड़ी होगी एक साइड छोटी होगी भैया, तो वो इन्होंने साइड दे दी, एक आठ सेंटीमीटर और एक दो सेंटीमीटर। सेंटीमीटर को मीटर बना लेना, बता रखा है कि सेंटीमीटर के नीचे हंड्रेड लगा देंगे, है ना। अब इसके बाद क्या बोला है, इनमें एक कट है, इस रेक्टेंगुलर में एक कट है, जैसे कि मैंने बना रखा है, ठीक है, ये कट है। अब इन्होंने बोला क्या है, ये क्या कर रही है, moving out of a region, ये बाहर आ रही है, ठीक है, और किससे बाहर आ रही है, एक फील्ड से जो कि है point three tesla, directed normal to the loop, अंदर की तरफ है ये, ठीक है, directed normal to the loop, directed उसकी तरफ, तो क्रॉस बना दिया हमने। आगे, what is the voltage develop across the cut if velocity of loop is one centimetre per second. तो पहले तो बात तो वन सेंटीमीटर पर सेकेंड है, उसको मीटर बना लेना, उसके लिए नीचे हंड्रेड लगाएंगे, उसके लिए क्या करेंगे, नीचे हम हंड्रेड लगा लेंगे तो ये हंड्रेड ऊपर चला जाएगा, मतलब ten minus two metre per second इसकी क्या हो गई, वेलोसिटी हो जाएगी। क्या हो जाएगी, ten minus two metre per second इसकी वेलोसिटी हो जाएगी। ओके, अब यहाँ पे बोला क्या है, direction normal to the first first part में बोला है कि लॉन्गर साइड से अगर उसको हम क्या करें, वो अगर चल रहा है, ध्यान से देखना, what is the voltage develop across the cut, If velocity of loop जो कि इतनी है in a direction normal to the किसके, लॉन्गर साइड। देखो ये है इसकी लॉन्गर साइड भाई, ये ऐसे अगर बाहर आना चाहता है, ये ऐसे अगर बाहर आना चाहता है तो आप लोगों को बताना है इसमें क्या ईएमएफ कितना इंड्यूस हुआ है। तो एक तरीके से वो क्या है भैया, ये एक रोड की तरह है कि रोड इसमें क्या कर रही है, रोटेट कर रही है। रोड इसमें क्या कर रही है भैया, रोटेट कर रही है। रोटेट नहीं, मूव बोलो, मूव कर रही है। रोटेशन में तो घूमना पड़ेगा, एंगुलर आएगा। तो ये ब्रॉडर साइड से बाहर आ रहा है, ऐसे आ रहा है, ठीक है। अब ये यहाँ से लेके अगर यहाँ तक जाता है तो इस पर कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। यहाँ तक जब ये बाहर आना शुरू होगा, मान लो ये यहाँ पे पहुँच गया, ये यहाँ से बाहर आएगा, तो इसके अक्रॉस जो फ्लक्स होगा वो चेंज होगा, जो फील्ड होगा वो चेंज होगा, तो ईएमएफ इंड्यूस होगा। हाँ चलो जी, तो ईएमएफ कैसे लिखेंगे भाई, B L V, sine theta को 90 कर देंगे क्योंकि उसने खुद बोल दिया है कि भाई वो नॉर्मल है, कैसा है, नॉर्मल है, ठीक है। तो बी एल वी लगाएंगे, बी कितना है, गिवन है वैल्यू पॉइंट थ्री, एल कितनी है भाई, लेंथ कितनी आप लोग यूज़ करने वाले हो यहाँ पे, भाई ये वाली लेंथ दे रखी है तो इसी लेंथ की बात करेंगे ना, तो एट सेंटीमीटर है, एट सेंटीमीटर को मीटर बनाओ, नीचे हंड्रेड लगाएंगे तो वो टेन माइनस टू आ जाएगा, तो eight into ten minus two हुआ। वी की वैल्यू ऑलरेडी बता दी है कितनी है, टेन माइनस टू है, सिर्फ कैलकुलेशन करना है, आंसर आ जाएगा। अब दूसरे पार्ट में ये क्या पूछ रहा है कि shorter side of the loop से वो बाहर आए, इस साइड से अगर वो बाहर आए, इस साइड से वो अगर बाहर आए तो आप लोगों को ईएमएफ बताना है। तो भाई इस लेंथ को लेंगे फिर, तो E is equal to B V L, B given है, बी गिवन है भैया पॉइंट थ्री, वी की वैल्यू वो भी है टेन माइनस टू है, टेन माइनस टू है, ठीक है। और लेंथ कितनी है भैया, लेंथ कितनी है, टू सेंटीमीटर है, क्योंकि अब ये वाली लेंथ लेंगे और टू सेंटीमीटर को मीटर बनाओ तो टू बाई में हंड्रेड बन गया वो, तो two into ten minus two बनेगा, इसको ख़त्म कर दो, ठीक है। तो वैल्यूज़ को पुट करेंगे, आंसर आ जाएगा। अब यहाँ पे ये यहाँ इतने में क्वेश्चन ख़त्म नहीं हुआ, अभी भी और कुछ चीज़ें ये पूछ रहा है। यहाँ पे कौन कौन सी पूछ रहा है भैया, for how long does the induce voltage last in each case. भाई जो ई एम एफ इंड्यूस होगा वो कब तक रहेगा, कितने टाइम के लिए रहेगा दोनों केस में। देखो यार, जब ये ब्रॉडर साइड से बाहर आएगा, ये ब्रॉडर साइड से बाहर आएगा, जब ये ब्रॉडर साइड से बाहर आएगा तो जब ये बिल्कुल यहाँ तक बाहर आ जाएगा ना, यहाँ बिल्कुल यहाँ से आ जाएगा, ठीक है। देखो पहले ये यहाँ पे पहुँचा, मान लो ये बिल्कुल किनारे पे आ गया, यहाँ से बाहर हो रहा है, तो कब तक इसमें ईएमएफ रहेगा, जब तक इस लूप के साथ, इस रेक्टेंगुलर लूप के साथ फ्लक्स चेंज हो रहा है, वो कब तक चेंज होगा, जब तक ये पूरा बाहर नहीं आ जाता। भाई मतलब ये टू सेंटीमीटर डिस्टेंस जब कवर कर देगा बाहर तो इसका मतलब उसमें ईएमएफ रहेगा। तो टाइम निकालना था, टाइम कैसे निकालते हैं, डिस्टेंस ट्रेवल्ड, ये कितना दूर तक जाना है उसने, बाहर जब आ रहा है तो कितना डिस्टेंस वो कवर करने के बाद बिल्कुल बाहर आ रहा है, तो वो था टू सेंटीमीटर, सेंटीमीटर को बनाया मीटर, तो two into ten minus two बना। वेलोसिटी इसके केस में कैसी है, पहले के केस में टेन माइनस टू है, तो टेन माइनस टू को हमने नीचे रखा, टेन माइनस टू से टेन माइनस टू कट गया, तो दो सेकंड के लिए रहेगा पहले केस में। दूसरे केस में बोल रहे हैं कि इसमें भी टाइम बताओ। तो इसका मतलब ये है कि भैया इसके साथ कब तक फ्लक्स अटैच रहेगा, जब तक ये पूरी बाहर ना चली जाए। और ये पूरी बाहर कब जाएगी, जब ये बिल्कुल यहाँ पे ऐसे पहुँच जाए, आठ सेंटीमीटर कवर ना कर ले जब तक। तो भैया यहाँ पे लिखेंगे हम डिस्टेंस, नीचे लिखेंगे वेलोसिटी, तो आठ सेकंड आ जाएगा। क्लियर है? इस तरीके से बता सकते हो कि इतनी देर के लिए ये रहने वाला है। नेक्स्ट पांचवा question, current in a circuit falls from point five, sorry not point five, is five point zero ampere to zero. मतलब इनिशियल करंट ये है, फाइनल करंट ये है इन दिस सेकेंड। मतलब आप लोगों को आप बोल सकते हो कि डी आई बाई में डी टी जो दे रखा है वो कितना दे रखा है, वो जीरो माइनस फाइव, नहीं फाइव माइनस जीरो लिखेंगे ना, नहीं फाइनल तो यहाँ जीरो माइनस फाइव अपॉन में टाइम, टाइम कितना है पॉइंट वन, तो इसकी वैल्यू इज कितनी माइनस पॉइंट फाइव आ रही है। ठीक है, चलो वो अभी कर लेते हैं। If an average E M F of 200 volt 200 volt is induced, give an estimate of the self inductance of the circuit. E M F given है, करंट चेंज हो रहा है टाइम के साथ, तो इसका मतलब हम ई एम एफ वाली इक्वेशन ही लगा सकते हैं सेल्फ इंडक्टेंस निकालने के लिए, क्योंकि अगर फ्लक्स दिया होता, करंट दिया होता तो सीधा निकाल देते, L simple phi is equal to L I कर देते, बट यहाँ पे ई एम एफ से डील करने को बोला है, करंट चेंज हो रहा है टाइम के साथ, तो ये वाला फॉर्मूला हमने लगाया। यहाँ से देखो अब ई की वैल्यू कितनी है यार 200 माइनस हुआ, एल हमें फाइंड आउट करना है, करंट कैसे चेंज हो रहा है, पाँच से जीरो हो रहा है, तो final current minus initial current, नीचे इज टाइम, नीचे क्या है टाइम है। ठीक है, तो ये माइनस और माइनस हो जाएगा प्लस, ये चला गया भैया इधर, ये चला जाएगा भैया इधर, या सीधा सा क्या है आप इसको कट कर दो, चालीस बना दो, चालीस के साथ मल्टीप्लाई होगा zero point one, zero point one, इसका नीचे टेन लगा दो, ये इससे कट, ये इससे कट, तो चार आ गया भैया आंसर, चार आ गया आंसर। और एल निकालने को बोल रहा है तो हेनरी में आ गया। नेक्स्ट छठा क्वेश्चन क्या कहता है, इन्होंने बोला कि एक लॉन्ग सोलिनॉइड है जिसके पास पंद्रह टर्न्स है पर सेंटीमीटर, मतलब पर सेंटीमीटर में पंद्रह टर्न है, मतलब एन की वैल्यू बोल रहा है फिफ्टीन बाई में सेंटीमीटर, सेंटीमीटर को बनाओ मीटर, तो नीचे लगाएंगे हंड्रेड और ये हंड्रेड चला जाएगा भैया कहाँ पे, ऊपर चला जाएगा ऊपर। येस और नो फटाफट से बताओ, मतलब ये बन जाएगा एन की value is fifteen into ten raise to power two पर मीटर में अब इतने आ चुके हैं, fifteen into ten raise to power two. चलो सोलिनॉइड जो है उसके अंदर टर्न्स बता दी, उसका जो आ, उसके अंदर अब क्या बात कर रहा है, हैज़ ए स्मॉल लूप, इसके अंदर एक स्मॉल लूप है जिसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ये दे रखा है, प्लेस्ड इनसाइड, ये इसके अंदर रखा हुआ है, छो, छोटे वाला लूप सोलिनॉइड के अंदर रखा हुआ है, normal to the axis of solenoid. जैसे कि यार यहाँ पे एक सोलिनॉइड हमने लिया, ये सोलिनॉइड हमने लिया, ये इसका एक्सिस है, इसके अंदर एक छोटा सा लूप रख दिया, तो ये लूप क्या है, लूप का प्लेन इसके एक्सिस के परपेंडिकुलर है, वो बात इन्होंने बोल दी यहाँ पे नॉर्मल। ठीक है, if the current carried by solenoid changes, जो करंट सोलिनॉइड में है अगर वो चेंज हो रहा है कैसे, दो से चार, कितनी देर में, इतनी देर में, पॉइंट वन सेकंड में। What is the induced voltage in the loop while the current is changing.
देखो यार, इसका मतलब यहाँ पे ये हुआ कि इस लूप के साथ लगने वाला जो फ्लक्स है वो भी चेंज होगा। क्यों? क्योंकि यार करंट चेंज हो रहा है सोलिनॉइड के अंदर, और करंट चेंज हो रहा है तो मैग्नेटिक फील्ड भी चेंज होगा। क्योंकि देखो करंट पहले कितना 2 एम्पियर है, बाद में कितना 4 एम्पियर। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे यहाँ पे, पहले इनिशियल मैग्नेटिक फील्ड निकाल देते हैं सोलिनॉइड का, इनिशियल मैग्नेटिक फील्ड निकाल देते हैं सोलिनॉइड का। वही तो अटैच होगा ना उसके लूप के साथ, वही अटैच होगा इस लूप के साथ। तो भैया सबसे पहले जो इनिशियल मैग्नेटिक फील्ड है सोलिनॉइड का वो निकाला। बी का फॉर्मूला होता है म्यू नॉट एन आई, तो म्यू नॉट की value is four pi into ten minus seven. N की वैल्यू अभी बताई है मैंने fifteen into ten raise to power two, मतलब पंद्रह सौ आप लिख सकते हो, ठीक है। और I one कितना है भैया, I one है दो एम्पियर, तो यहाँ से मुझे बी इनिशियल मिल गया। अब करंट चला गया कहाँ पे, करंट चला गया कहाँ पे, चार पे। तो फिर से अब इसका मतलब अब पहले जब करंट दो था तो उसमें हमने फील्ड बताया सोलिनॉइड में कितना, अब जब करंट चार हो जाएगा तो फील्ड कितना होगा, डबल हो जाएगा भाई, उससे डबल हो गया। बाकी सारी चीज़ें तो सेम है। तो ये हो गया दो सौ चालीस pi into ten minus five tesla. अब देखो यहाँ current sorry magnetic field initially one twenty pi था और यहाँ पे टू फोर्टी हो गया, तो इसका मतलब मैग्नेटिक फील्ड चेंज हुआ है ना, मैग्नेटिक फील्ड चेंज हुआ है, मैग्नेटिक फील्ड चेंज हुआ है और उसके अंदर रखा है भैया लूप, तो उस लूप के साथ लगने वाला फील्ड भी चेंज हुआ, या फिर मैं बोलूँ कि फ्लक्स चेंज हुआ है ना। तो हमने अब क्या किया, जो फ्लक्स कॉइल को मिला सबसे पहले इनिशियली वो निकाल दिया। फ्लक्स कैसे निकालते हैं, बी डॉट ए से, बी डॉट ए को ओपन करेंगे तो B A cos theta, loop कैसे रखा है ऐसे, फील्ड कैसे जा रहा है ऐसे, तो इसका एरिया वेक्टर भी इसी डायरेक्शन में है, तो इसलिए यहाँ पे जीरो हो जाएगा। तो कोस जीरो is one, तो सिर्फ बचा बी ए। तो इनिशियल फ्लक्स निकालना है तो बी आई लिखेंगे, इंटू में एरिया मल्टीप्लाई कर देंगे। तो पहले वाला बी आई लिखा और साथ में उसका एरिया मल्टीप्लाई कर दिया, तो फाई इनिशियल की वैल्यू आ गई। सिमिलरली फाई टू की मतलब फाई एफ की वैल्यू आ जाएगी, फाइनल फ्लक्स की वैल्यू आ जाएगी। क्या आएगी, फाइनल वाला फील्ड मल्टीप्लाई करेंगे एरिया के साथ, तो वो फोर एट्टी पाई आ गया। अब ई एम एफ इंड्यूस कैसे होता है यार, ई एम एफ इंड्यूस तो पता ही है कि minus change in flux phi two या phi final minus phi initial upon में टाइम। तो इनिशियल भी आ चुका है, सॉरी फाइनल भी आ चुका है और इनिशियल भी आ चुका है, दोनों को पुट करेंगे और हमारे पास आंसर आ जाएगा। क्या ही दिक्कत है, सिर्फ मुद्दा समझना था कि करंट है, फ्लक्स, देखो करंट है, करंट पहले कितना दो एम्पियर है, तो उससे एक फील्ड बना बी, तो वो लूप के साथ अटैच होगा, तो इसका मतलब कुछ ना कुछ इनिशियल फ्लक्स हमने निकाल लिया लूप का। अब करंट चार एम्पियर हो गया, कितना हो गया चार एम्पियर। अब इसके अंदर फील्ड बना बी टू या बी फाइनल, और वही अटैच हुआ किसके साथ, लूप के साथ, तो इसका मतलब अब लूप के साथ जो फ्लक्स लग रहा होगा वो कुछ अलग लग रहा होगा। तो हमें पता लगा कि एक बार फ्लक्स कुछ है, एक बार कुछ है, तो चेंज इन फ्लक्स आ गया, चेंज इन फ्लक्स आ रहा तो ई एम एफ इंड्यूस हो रहा है, तो आ गया आंसर। चलिए नेक्स्ट है, ये एग्जाम्पल है यार, सॉल्व एग्जाम्पल है, बहुत बढ़िया। कमला पैडल से स्टेशनरी बाईसाइकिल, एक स्टेशनरी बाईसाइकिल है जो खड़ी हुई है, है ना, स्टेशनरी वही है जो खड़ी हुई है। The pedals of the bicycle are attach to a hundred tons coil of area this, मतलब जो पेडल्स हैं, जैसे कि मान लो आ, ये पेडल है ऐसे, ऐसे नहीं, मान लो ये है ऐसे, ये कोयल है, ये क्या है भैया, कोयल है। सर ये कैसी कोयल बना दी आपने, बस इसमें ये कोयल्स है ना, ये कोयल है, ये ऐसे कोयल है, ठीक है। और यहाँ पे लगे हुए हैं पेडल्स, यहाँ पे लगे हुए हैं पेडल्स, यहाँ पे लगे हुए हैं पेडल्स, ठीक है, ओके, ये लगे हुए हैं पेडल। इस कोयल का एरिया दे रखा है कितना, पॉइंट वन जीरो मीटर स्क्वायर दे रखा है। The coil rotate at half revolution per second, मतलब आधा चक्कर एक सेकंड में पूरा कर रही है। तो फ्रीक्वेंसी दे दी उसने पॉइंट फाइव दे दी, कितनी, पॉइंट फाइव हर्ट्ज दे दी, ठीक है। उसके बाद and it is placed in a uniform magnetic field, जिसकी वैल्यू कितनी है, पॉइंट जीरो वन टेस्ला है, to the axis of rotation of coil. और ये कैसी है, perpendicular to the axis of rotation, मतलब मान लो ये इसका एक्सिस ऑफ रोटेशन है, तो यहाँ पे ये ऐसे होगी, यहाँ पे ये ऐसे फील्ड होगा, तो ऐसे ही घूमता रहेगा तो ये कोयल भी घूमती रहेगी, ऐसे ही घूमता रहेगा तो कोयल भी घूमती रहेगी, ठीक है। What is the maximum voltage generated in the coil, ये वैसा हो गया जनरेटर का केस हो गया कि मैग्नेटिक फील्ड रखे हैं, उनके बीच में एक कोयल घूम रही है, उनके बीच में कोयल घूम रही है, तो मैक्सिमम ईएमएफ आप लोगों को पूछा गया। तो मैक्सिमम ईएमएफ क्या होता है भैया, ई नॉट, जो कि क्या होता है, N B A omega, yes और नो। अब ओमेगा दिया हुआ या नहीं दिया हुआ, ओमेगा नहीं दिया हुआ, बट हमें रोटेशन दी हुई है, फ्रीक्वेंसी दी हुई है, तो भैया ओमेगा क्या होगा, टू पाई फ्रीक्वेंसी होगा, तो निकल जाएगा क्योंकि फ्रीक्वेंसी गिवन है, ओमेगा निकल जाएगा आराम से। एन गिवन है, ए गिवन है, ओमेगा निकाल लेंगे और बी की वैल्यू गिवन है, तो भाई फॉर्मूला लगाएंगे सीधा मैक्सिमम ईएमएफ का, E naught is equal to कितना, एन बी ए ओमेगा, ठीक है। तो सारी वैल्यू पुट कर दो, सौ पुट किया, बी की वैल्यू पॉइंट जीरो वन है, इसकी जीरो वन है, इसकी टू पाई इंटू और ये कितना है, पॉइंट फाइव है। सिर्फ मल्टीप्लाई करना है, आंसर आ जाएगा पॉइंट थ्री वन वोल्ट। सिर्फ मल्टीप्लाई करना बेटा जी, और कुछ भी नहीं करना, ठीक है। अब उसके बाद हमारे पास आता है नेक्स्ट आठवां question, a wheel with ten metallic spokes. Spokes क्या होती हैं यार, साइकिल का पहिया देखा होगा, उसमें ऐसे ताड़ियाँ बनी होती हैं, वो स्पोक्स हैं, ठीक है। टेन स्पोक्स हैं ये, each point five metre long is rotated with a speed of one twenty revolution per minute, मतलब एक सौ बीस रिवोल्यूशन पर मिनट में वो पूरा करता है। तो इसको सेकंड में चेंज करो क्योंकि रिवोल्यूशन पर सेकंड हमें चाहिए, तो वन ट्वेंटी बाई में मिनट को सेकंड में लिखेंगे तो साठ सेकंड लिखा हमने, तो साठ की ये इससे कट, तो आ गया आप लोगों को दो, क्या आ गया, दो आ गया आप लोगों के पास।
ठीक है, ये क्या है, फ्रीक्वेंसी आ गई। फ्रीक्वेंसी क्या आ गई आप लोगों के पास, दो हर्ट्ज आ गई, आ गई है, ठीक है। अब ये घूम रहा है, अब ये क्या कर रहा है भैया, रोटेट कर रहा है, ठीक है। इसने बोला ना रोटेट, तो हमें ओमेगा भी चाहिएगा, तो ओमेगा कितना होगा, टू पाई फ्रीक्वेंसी, ये टू, ये पाई, पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर रखेंगे, फ्रीक्वेंसी हमने निकाल दी है जो कि दो है, ठीक है। चलो अब आगे क्या बोल रहे हैं, विद ए स्पीड बता दिया आप लोगों को, in a plane normal to the horizontal component of earth's magnetic field H E, earth magnetic field को एच ई बोला है उसने, H E at a place, at a place, at a place मतलब हम्म ये ये एक सिंपल भाषा में बोल रहा है कि भैया एक पहिया है जिसके अंदर क्या है, टेन स्पोक्स हैं, दस ताड़ियाँ बनी हुई हैं, जिनकी लेंथ कितनी है, पॉइंट फाइव मीटर है, वो रोटेट कर रही हैं किस स्पीड पे, एक सौ बीस रिवोल्यूशन पर मिनट पे, मतलब इतनी फ्रीक्वेंसी, not speed, frequency पे। तो वहाँ से हमने ओमेगा निकाल लिया। अब उसके बाद कर रहे कि इन ए प्लेन, किस प्लेन में, जो नॉर्मल है to the horizontal magnetic field, मतलब ये प्लेन है, इस प्लेन के हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल यहाँ से डॉट बना दो, अगर पीछे नॉर्थ ले रहे हो और इधर साउथ ले रहे हो तो यहाँ से डॉट बना दो, ऐसे फील्ड मतलब इसके आर पार हो रहे हैं, ओके। और वो फील्ड की वैल्यू भी बता दी इसने कितनी है, पॉइंट फोर गोज है, और गोज की वैल्यू कितनी होती है भैया, one gauss is equal to ten raised to power minus four tesla, ठीक है, माइनस फोर टेस्ला लिखा भी हुआ मैंने। उसके बाद what is the induce E M F between the axle, axle यहाँ पे होता है एंड the rim, ये रिम होता है, ठीक है। अब ध्यान से देखना यार, यहाँ पे तो दस ताड़ियाँ हैं, कितनी ताड़ियाँ भैया यहाँ पे, दस ताड़ियाँ हैं, तो इसका मतलब दस के लिए निकालना होगा। अरे नहीं, एक को निकालो ना, एक को निकालो, और ये सारी पैरेलल ही तो लगी हुई हैं। मान लो देखो ये घूमी, ये जब एक एक रोड जब रोटेट कर रही है तो इसके एंड्स के बीच में यहाँ और यहाँ ई एम एफ इंड्यूस होगा। सेम अगली घूमेगी तो यहाँ और यहाँ इंड्यूस हो रहा है, सेम अगली घूमेगी तो यहाँ और यहाँ, अरे ये सब पैरेलल में तो लगी हुई हैं, तो भैया पैरेलल लगी हुई है तो सबके पास बराबर ही है, तो सेम ही आने वाला है, ठीक है। और रोटेट कर रही है, क्या कर रही है रोटेट, तो फॉर्मूला आप लोगों को ऑलरेडी बताया हुआ है। तो यहाँ पे मैंने पहले चीज़ें लिख दी जो आप लोगों को गिवन है, लेंथ गिवन है, मैग्नेटिक फील्ड गिवन है, गोज की वैल्यू गिवन है, ओमेगा हमने निकाल लिया है। अब सिंपल वही हाफ वाला फॉर्मूला लगाएंगे, half B omega R square, R square कौन है, जो इनकी लेंथ है, ये ये रेडियस, ठीक है। तो भैया हाफ एक वैल्यू है, बी गिवन है point four into ten minus four, gauss की वैल्यू पुट कर दी, और आर कितना है, आर कितना भैया, लेंथ, एक मिनट, लेंथ ही है ना, हाँ जस्ट अ मिनट, लेंथ कितनी है, पॉइंट फाइव है, लेंथ कितनी है, पॉइंट फाइव है आप लोगों के पास, ये रही लेंथ जो कि आर बना दी है मैंने। दोबारा से एक बार वैल्यूज़ को पुट करते हैं, वन बाई टू हो गया, ठीक है। बी की वैल्यू कितनी होगी, point four into ten minus four हो गया। ओमेगा की वैल्यू हमने फाइंड आउट करी है जो कि क्या थी, टू पाई फ्रीक्वेंसी थी, ठीक है, टू पाई और फ्रीक्वेंसी आ गई थी टू, तो ये फोर पाई बन रहा था, जिसको four into three point one four लिख दिया, तो four into three point one four लिख दिया। आर की वैल्यू मतलब लेंथ की वैल्यू पॉइंट फाइव का स्क्वायर, तो सिर्फ सॉल्व करना है, आंसर आ जाएगा बेटा जी। ठीक है, तो ये क्वेश्चन था आप लोगों का आठवां। नेक्स्ट है नाइन्थ क्वेश्चन, बड़ा ही आसान और इजी क्वेश्चन है। यहाँ पे आप लोगों को क्या बताना है, आपको डायरेक्शन बतानी है किसकी, इंड्यूस्ड करंट की। कैसे बताएंगे, देखो यार यहाँ पे क्या है कि फर्स्ट केस में बोल रहा है कि एक इरेगुलर शेप की वायर है, ये एक इरेगुलर शेप है, ये एक इरेगुलर शेप है। इसमें क्या कर रहे हैं हम, इसको इधर की तरफ खींच रहे हैं और इसको एक सर्कुलर शेप दे देंगे। क्या दे देंगे, सर्कुलर शेप। तो आपको बताना है कि इसमें करंट कैसा होगा। देखो यार जब ये इस शेप में पड़ी है, इरेगुलर शेप में पड़ी है, तो उसके बाद हम इसको सर्कल की शेप दे रहे हैं, तो सर्कल की शेप दे रहे हैं तो इसका एरिया बड़ा हो रहा है, एरिया बड़ा हो रहा है तो इससे अटैच होने वाला फील्ड भी चेंज हो रहा है और वो ज़्यादा हो रहा है। तो इसका मतलब यहाँ पे जो फ्लक्स है वो चेंजिंग है और इंक्रीजिंग है। कैसा है, चेंजिंग है और वो इंक्रीजिंग है। तो लेंज लॉ क्या कहता है, लेंज लॉ कहता है कि भाई जो चीज़ चेंज हो रही है, कौन चेंज हो रहा है, फ्लक्स, और कैसा चेंज हो रहा है, इंक्रीजिंग है, तो उसको डिक्रीज करो। हमें क्या करना है, उसको इंक्रीज को डिक्रीज करो। तो डिक्रीज कैसे कर सकते हैं, क्रॉस का मतलब है कि फील्ड अंदर जा रहा है, फील्ड अंदर जा रहा है, हमें उसके अपोजिट करना है। तो अपोजिट करने के लिए अंगूठा अपनी तरफ करो और फिंगर जो दिखा रही है वो करंट की डायरेक्शन दिखा रही है, तो करंट आएगा ऐसे इस डायरेक्शन में, एंटी क्लॉकवाइज आप लोग बोल सकते हो। क्या बोल सकते हो, एंटी क्लॉकवाइज आप लोग बोल सकते हो। ठीक है, सिमिलरली यहाँ पे आ जाओ। अब इसमें क्या है, सर्कल है पूरा, उसको एक छोटी सी शेप दे रहे हैं, एक रोड की तरह उसको शेप दे रहे हैं हम। और फील्ड यहाँ पे कैसा है, फील्ड यहाँ पे डॉट का मतलब क्या है, बाहर की तरफ आ रहा है। देखो जब एरिया छोटा हो रहा है तो फ्लक्स लगने वाला जो लिंक लिंक के जो फ्लक्स है वो भी कम हो रहा है, तो चेंज इन फ्लक्स हो रहा है बट वो डिक्रीजिंग है, तो डिक्रीजिंग को करना पड़ेगा इंक्रीज। फ्लक्स कहाँ आ रहा है, आपकी साइड आ रहा है, डॉट है तो आपकी साइड आ रहा है ना, डॉट है तो आपकी साइड आ रहा है, तो अंगूठा अपनी साइड करो क्योंकि अब हमें इंक्रीज ही करना है, तो उसी डायरेक्शन में कुछ ऐड करेंगे। तो अंगूठा आपकी साइड किया तो फिंगर जो शो कर रही हैं वो करंट की डायरेक्शन शो कर देंगी। किसकी डायरेक्शन शो करेगी, करंट की। तो ये हो गया एंटी क्लॉकवाइज। ठीक है, नेक्स्ट टेंथ पे चलते हैं। Obtain the expression for the magnetic energy stored in terms of magnetic field B and area A और length L of the solenoid. मतलब यहाँ पे जो मैग्नेटिक एनर्जी होती है उसको इस टर्म में लिखना है, मतलब उसके फॉर्मूले में बी आना चाहिए, ए आना चाहिए और लेंथ आनी चाहिए सोलेनॉइड की। सिंपल है, हमें मैग्नेटिक एनर्जी पता है यार कितनी होती है, हाफ एल आई का स्क्वायर होती है, हाफ एल आई का स्क्वायर होती है। अब यहाँ पे देखो जो एल है सोलेनॉइड, सोलेनॉइड एक सिंगल सोलेनॉइड है, तो एल आप कैसे लिखोगे, mu naught small N square A L लिख दोगे, ओके, उसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, उसकी लेंथ लिख दोगे। चलो जी, अब सोलेनॉइड में फील्ड कैसे होता है, सोलेनॉइड में फील्ड होता है B is equal to mu naught N I होता है, B is equal to mu naught N I होता है। यहाँ से मैं निकाल लूँगा आई, तो आई निकाल के कहाँ पुट करूँगा, यहाँ पे।
तो आई कैसे निकलेगा, आई निकलेगा बी अपॉन में म्यू नॉट एन निकलेगा। तो इसको पुट कर देंगे हम यहाँ पे, एल की वैल्यू ये रही यहाँ पे, ठीक है। दोनों को इसमें पुट किया और जो कटा वो कट कर दिया भैया, और बच गया हमारे पास क्या, दिस. सिंपल है, आपको कुछ नहीं करना। आपको सोलिनॉइड के लिए जो फील्ड होता है वहाँ से करंट निकालना, सोलिनॉइड के लिए जो सेल्फ इंडक्टेंस होती है उसका फॉर्मूला लिखना, एल की वैल्यू पुट करो और आई की वैल्यू पुट करो, जो चीज़ें कट रही हैं उसको कट कर दो, बाकी बच्चे को लिख दो, वो आप लोगों का आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये थे भैया आप लोगों के NCERT के diamond question of electromagnetic induction. इसके बाद आएगा चैप्टर नंबर सेवन। I hope ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी, अगर अच्छी लगी तो अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करिएगा। इसी के साथ इस वीडियो सेशन को करते हैं समाप्त, मिलते हैं जल्दी से नए सेशन में। सो बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।